हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ निर्मला। मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
चावल तो हर घर में हमेशा बनते ही रहते हैं और बहुत बार होता है कि चावल बच भी जाते हैं, तो ऐसे में उन्हें कई तरह से इस्तेमाल किया जा सकता है। तो आज एक ऐसे ही बचे हुए चावलों की रेसिपी मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ, जो बनाने में भी बहुत आसान है और सिर्फ दो चम्मच तेल में बनकर तैयार हो जाती है। तो ये हेल्थी होने के साथ साथ टेस्टी भी है। तो सुबह के समय या शाम को आप कभी भी इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बचे हुए चावलों का करते हैं सही इस्तेमाल और बनाते हैं ये नाश्ता लाजवाब। इस नाश्ते को बनाने के लिए हमें चाहिए बचे हुए चावल। तो लगभग ये एक बड़ी कटोरी या कप से देखें तो सवा कप मैंने बचे हुए चावल ले लिए हैं। तो जितनी मात्रा में चावल बच गए हैं उतनी मात्रा में चावल का इस्तेमाल लेकर आगे के इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल करें और उससे ये नाश्ता बना सकते हैं। तो ये बचे हुए चावल हैं तो ये अच्छे से ठंडे हो चुके हैं, तो इन्हें गर्म करने की ज़रूरत नहीं है। बचे हुए चावलों को एक ग्राइंडर जार में डालेंगे और ग्राइंडर जार में ही डालेंगे आधा कप बेसन। सिर्फ बचे हुए चावलों का इस्तेमाल करके ये नाश्ता बनाएंगे तो वो सॉफ्ट नहीं बनेगा और बहुत ही चिपचिपा रहेगा। तो इसके लिए हम इसमें आधा कप बेसन डाल देंगे। इससे नाश्ते में टेस्ट भी आएगा और बढ़िया भी बनेगा। साथ ही इस नाश्ते में और भी अच्छा टेस्ट लाने के लिए डालेंगे एक चौथाई कप दही। अच्छा खट्टा दही मैं इस्तेमाल कर रही हूँ और जितना मैंने दही लिया है उतना ही मैंने पानी डाल दिया है और ग्राइंड करते समय हम पानी और इस्तेमाल कर लेंगे यदि ज़रूरत पड़ी। तो यहाँ बैटर बनाकर मैंने तैयार कर लिया है और ग्राइंड करते समय मैंने एक चौथाई कप पानी इसमें और डाल दिया था। बैटर को एक बोल के अंदर ट्रांसफ़र कर लेते हैं और बाकी चीज़ें भी इसमें ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बैटर एकदम स्मूथ बनकर तैयार हो गया है। ग्राइंडर जार में थोड़ा सा पानी मैंने और डालकर इसे भी डाल लिया है। साथ ही अब इसमें एक कप हम बारीक वाली सूजी डालेंगे। तो सूजी से ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा स्पॉन्जी और सॉफ्ट बनेगा। तो यहाँ पर मैं बारीक वाली सूजी ले रही हूँ, लेकिन आप चाहें तो मोटी वाली सूजी का इस्तेमाल करके भी ये नाश्ता बना सकते हैं। तो ये एक कप मैंने सूजी ले ली है। अब इसमें दो हरी मिर्च और एक इंच अदरक के टुकड़े को मैंने मान दस्ते में इस तरह से कूट करके ले लिया है। तो ये पेस्ट भी डाल लेते हैं, तो इससे नाश्ता बहुत ही अच्छा बनेगा। साथ ही क्योंकि हमने दही का इस्तेमाल किया है तो सारे फ्लेवर्स को बैलेंस करने के लिए एक चम्मच पिसी हुई चीनी ऐड करेंगे। स्वाद के अनुसार नमक डालकर सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। जब आप ये बैटर तैयार करें तो ये एकदम स्मूथ कंसिस्टेंसी का होना चाहिए। तो चावलों को जब मिक्सी में ग्राइंड करें तो शुरुआत में पानी कम डालें और फिर ज़रूरत के अनुसार पानी डाल लें। तो इससे चावल एकदम से बारीक हो जाएंगे और उसका पता ही नहीं चलेगा, तो नाश्ता भी बहुत अच्छा बनेगा। बैटर बनकर तैयार है। पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसे कवर कर देते हैं। बैटर रेस्ट कर रहा है तब तक हम बाकी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक कढ़ाई के अंदर मैंने स्टैंड लगा दिया है और तीन गिलास पानी गर्म होने के लिए चढ़ा दिया है। आप चाहें तो इडली कुकर या फिर किसी भी तरह के पतीले का इस्तेमाल कर सकते हैं इस नाश्ते को स्टीम करने के लिए।
साथ ही इस नाश्ते को जिस बर्तन में हमें स्टीम करना है उसे भी हम पहले से ही तेल से ग्रीस कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने केक टिन लिया है, इसे तेल से ग्रीस कर लेती हूँ। यदि आपके पास इस तरह का मोल्ड नहीं है तो आप किसी भी तरह की चौड़े किनारे की थाली या फिर प्लेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। केक टिन को हम साइड में कर देते हैं और बैटर को पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अब बैटर चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए जो कंसिस्टेंसी है वो एकदम परफेक्ट है। सूजी काफ़ी अच्छे से फूल चुकी है। इससे ज़्यादा बैटर को पतला नहीं करना है। यदि आपका बैटर ज़्यादा गाढ़ा हो जाए तो आप इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं और यदि ज़्यादा पतला हो जाए तो थोड़ी सी सूजी ऐड कर दें। अब ये नाश्ता अच्छा स्पॉन्जी बने इसके लिए इसमें एक चौथाई चम्मच खाने वाला सोडा ऐड करेंगे। खाने वाले सोडे की जगह आप चाहें तो इसमें इनो फ्रूट साल्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। सोडा के ऊपर थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे मिक्स कर लेते हैं। तो इससे सोडा बहुत ही अच्छे से बैटर में मिक्स हो जाएगा। अब क्योंकि इस बैटर में खटाई है तो जैसे ही हम सोडा डालेंगे सोडा रिएक्ट करेगा और इसमें बबल्स आने लगेंगे। इस तरह जब बैटर में झाग आ जाते हैं तभी नाश्ता है वो काफ़ी अच्छा स्पॉन्जी और सॉफ्ट बनता है। तो चलिए अब इस बैटर को हमने जो केक टिन तैयार करके रखा है उसमें ट्रांसफ़र कर लेते हैं। आप इस नाश्ते को ढोकला भी कह सकते हैं, ये थोड़ा बहुत ढोकला से ही मिलता जुलता होता है। तो यहाँ पर बैटर को मैंने ट्रांसफ़र कर लिया है और कढ़ाई में हमने पानी गर्म होने के लिए चढ़ा दिया था। तो इस केक टिन को कढ़ाई में रख देते हैं और मीडियम फ्लेम पर 15 से 20 मिनट के लिए इसे स्टीम कर लेते हैं। 20 मिनट के बाद हम चेक कर लेंगे। तो 20 मिनट में ये नाश्ता अच्छे से पक जाता है और आप चाहें तो इस तरह चेक कर सकते हैं। यदि टूथपिक एकदम क्लीन आ रही है यानी ये अच्छे से स्टीम हो चुका है और यदि क्लीन नहीं आ रही है तो थोड़ी देर के लिए आप इसे और स्टीम कर लें। अब ये जो नाश्ता है वो थोड़ा सा रूम टेम्परेचर पर आ गया है। अभी भी ये पूरा ठंडा तो नहीं हुआ है, लेकिन मुझे बहुत ही जल्दी है इस नाश्ते को बनाने की, तो मैं फटाफट से इसे डिमोल्ड कर लेती हूँ। तो एकदम गर्म में तो ये नहीं निकल पाएगा क्योंकि ये काफ़ी चिपकता है। थोड़ा सा ठंडा होगा तब हम इसे निकाल लेंगे। तो पहले चाकू से हमने इसके कॉर्नर्स को स्क्रैप कर लिया है और अब हम इसे दूसरे प्लेट पर पलट लेंगे। तो ऐसे केक टिन को ऊपर से टैप करेंगे। टैप करने पर नाश्ता बहुत ही आसानी से केक टिन से अलग हो जाएगा। तो ये देखिए हमारा बचे हुए चावलों का बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी नाश्ता बनकर तैयार है। आप इस नाश्ते को ऐसे भी सर्व कर सकते हैं क्योंकि इसमें दही का खट्टापन है, चीनी का मीठापन है और साथ ही इसमें अदरक और हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है। तो यदि आप एकदम सिंपल नाश्ता खाना पसंद करते हैं तो ये ऐसे भी आपको बहुत पसंद आने वाला है। अब इसे हम पीसेस में कट कर लेते हैं। तो मैं इसे लंबे पीसेस में कट कर रही हूँ और आप चाहें तो इसे चौकोर पीसेस में भी कट कर सकते हैं। तो देखने से ही आपको पता लग रहा होगा कि कितना ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी है। तो ये इस तरह से मैंने सारे पीसेस कट कर लिए हैं। आप चाहें तो इसे एक दो दिन के लिए इस तरह पीसेस में काट करके स्टोर भी कर सकते हैं। और ये देखिए कितना अच्छा सॉफ्ट और स्पॉन्जी नाश्ता बनकर तैयार हुआ है।
तो खाने में तो ये ऐसे भी बहुत अच्छा लगेगा, लेकिन मैंने सारे पीसेस में इसे कट कर लिया है। तो चलिए अब इसे और भी फ्लेवरफुल बनाने के लिए तड़का भी लगा लेते हैं। तो इसके लिए एक पैन के अंदर एक से दो चम्मच तेल गरम कर लेंगे और यहाँ पर गैस का फ्लेम लो रखेंगे और जैसे ही तेल हल्का गर्म हो जाए इसके अंदर हम डालेंगे एक छोटा चम्मच राई या सरसों, एक छोटा चम्मच जीरा ऐड करेंगे, एक छोटा चम्मच सफ़ेद तिल डालेंगे, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट मिलेगा नाश्ते को। साथ ही डालेंगे सात से आठ करी पत्ता और तड़के को अच्छे से पका लेते हैं। तो यहाँ पर जो राई, करी पत्ता और तिल है उसे मैंने अच्छे से पका लिया है और बहुत ही अच्छी खुशबू इनमें से आने लगी है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें चुटकी भर लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे तो नाश्ता देखने में बहुत ही सुंदर लगेगा। लाल मिर्च पाउडर को भी हम थोड़ी देर के लिए पका लेते हैं, इससे इसका कच्चापन भी निकल जाएगा और इसका कलर भी नाश्ते में बहुत अच्छा आएगा। यदि पैन ज़्यादा गर्म हो गया है तो गैस का फ्लेम एक बार के लिए आप ऑफ कर दें। अब एक एक करके जितने पीसेस इस पैन में आसानी से आ जाते हैं उतने पीसेस ऐड कर लेंगे। तो इसे तड़के में अच्छे से कोट कर लेते हैं और एक तरफ से पहले इसे अच्छे से कोट करके पका लेते हैं और बाद में जब ये एक तरफ से अच्छे से कोट हो जाएंगे तब हम इन्हें पलट कर दूसरी साइड से भी इस तरह कोट कर लेंगे। तो ये चारों तरफ से अच्छे से इस तड़के में कोट हो जाएंगे। और यदि आप इन्हें क्रिस्पी करना चाहते हैं तो ज़्यादा देर के लिए इन्हें पका सकते हैं, लेकिन क्योंकि इसमें हमने चावलों का इस्तेमाल किया है तो वो पैन में काफ़ी चिपकते हैं, तो हो सके तो नॉन स्टिक पैन का ही इस्तेमाल करें और धीरे धीरे उन्हें क्रिस्पी करें। मुझे तो ये नाश्ता ऐसे ही बहुत पसंद है क्योंकि बहुत ही अच्छा सॉफ्ट रहता है। देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं और बहुत ही अच्छे सॉफ्ट बनकर तैयार हुए हैं। जैसे ही आप खाएंगे आपके मुंह में ही घुल जाएंगे। तो चलिए ये एक बैच मैंने इस तरह से तड़के में पका लिया है। सारे जो पीसेस हैं मैं इसी तरह से तड़के में पकाकर तैयार कर लूँगी। तो लग रहे हैं ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और देखने में भी बहुत ही सुंदर। अब एक पीस हम तोड़कर भी देख लेते हैं और ये देखिए फ्रेंड्स कितना ज़्यादा सॉफ्ट नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं या फिर हरी चटनी के साथ, तो इसके क्या कहने। तो अब से जब भी चावल बच जाएं तो उनको फेंकें नहीं, बल्कि उनका इस्तेमाल करके ये ज़बरदस्त नाश्ता ज़रूर बनाएं।
फ्रेंड्स, कैसी लगी आज की ये रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक करना, अपने चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलना। मिलते हैं एक और ऐसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।